congress के वरिष्ठ नेता Digvijay singh ने एक बार फिर कई सारे ट्वीट किए हैं, जिसमें इस बार उनके निशाने पर बीजेपी और आरएसएस की जगह congress के ही कई बड़े नेता हैं। Digvijay singh ने सिलसिलेवार तरीके से आठ ट्वीट किया है और जिसमें उन्होंने congress पार्टी के उन तमाम बड़े नेताओं की आलोचना की है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और amit shah की आलोचना करने से घबराते हैं या उनको लेकर एक सॉफ्ट स्टैंड रखा हुआ है। Digvijay singh ने कहा कि congress के ऐसे नेताओं को खुलकर सामने आना चाहिए और उन्हें सार्वजनिक रूप से इस बात को स्वीकार करना चाहिए अगर वो प्रधानमंत्री की प्रशंसा करते हैं। इसके साथ ही Digvijay singh ने ये कहा कि अब वक्त आ गया है कि congress में संस्थागत रूप से बदलाव हो और राहुल गांधी ने बीजेपी और प्रधानमंत्री को लेके जो एक टफ स्टैंड लिया है उसका समर्थन congress के बड़े नेताओं को भी करना चाहिए। Digvijay singh ने कहा है कि amit shah और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ये नहीं भूलना चाहिए कि ये वही congress पार्टी है जो अंग्रेजों के सामने भी नहीं झुकी थी। Digvijay singh ने congress अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी से अपील की कि वो इस लड़ाई की को लीड करें और ख़ास तौर से राहुल गांधी इस लड़ाई को लीड करें और ऐसे में congress के जो और दूसरे तमाम बड़े नेता हैं वो उनका साथ दें।